हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको petunia plants के बारे में बताऊंगी। ये winter सीजन्स के प्लांट होते हैं और winter सीज़न में ही इनको grow करते हैं। इनकी फ्लावरिंग जो है नवंबर एंड में स्टार्ट हो जाती है। अगर आप इनको सितंबर के मंथ में अगर आप इनको grow कर लें। मैंने ये जो प्लांट है ये सितंबर के एंड में grow किए थे और अब नवंबर एंड आ गया है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फ्लावरिंग इनमें हो रही है। तो ये मार्च एंड तक इनकी फ्लावरिंग होती रहती है अगर आप इनकी अच्छी केयर करें तो। मैंने जो इन फ्लावर्स का जो पॉटिंग मिक्स लिया है, मैंने उसमें 50% गार्डन सॉइल ऐड की है, 30% मैंने कंपोस्ट ऐड किया है और 20% मैंने सैंड ऐड किया है। तो ये सब कुछ ऐड करके मैंने इसका पॉटिंग मिक्स बनाया है। और सनलाइट की मैं अगर बात करूँ तो सनलाइट इनको अच्छी सनलाइट चाहिए होती है। आप चाहे तो इनको सारे दिन की सनलाइट भी इन पे पड़े तो इनकी फ्लावरिंग अच्छी होती है। अगर आपके घर में मान लो सनलाइट ज़्यादा नहीं आती है तो आप इनको दो या तीन घंटे की सनलाइट तो ज़रूर ही दिलवाएं। उसे ऐसी जगह पे इसको रखें जहाँ पर दो घंटे की या तीन घंटे की इनको सनलाइट मिले। तो जितनी अच्छी सनलाइट मिलेगी और जितनी अच्छी इनको खाद मिलेगी, पानी मिलेगा, उससे क्या होता है कि इनकी फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है। वाटरिंग की बात करें तो इनको वाटरिंग भी डेली बेसिस पे करनी होती है। डेली अगर आप इनकी वाटरिंग करेंगे तो फ्लावरिंग अच्छी होती है इनकी। और खाद भी जैसे फ्लावर्स एक बार इनके आने लग जाते हैं तो पंद्रह पंद्रह दिन बाद या बीस दिन बाद थोड़ी थोड़ी आधी आधी मुट्ठी इनमें आप क्या करें, खाद इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इस वजह से क्या है कि अगर खाद अच्छी दें, धूप अच्छी दें, पानी ठीक मिले इनको तो इनकी फ्लावरिंग काफ़ी अच्छी होती है। और जैसे कि मैंने ये जो प्लांट्स हैं, मैंने इसके छोटे छोटे पौध इनकी लगाई थी। आप नर्सरी से चाहें तो पौध लगा सकते हैं या थोड़ा बड़ा प्लांट भी लगा सकते हैं। इसकी जो पौध है मैंने फाइव रुपीज़ में या आपको टेन रुपीज़ के बीच बीच में आपको एक प्लांट मिल जाता है। आप अगर इसका थोड़ा बड़ा प्लांट लें, जैसे ब्लैक कलर की थैलियों में आता है, तो आपको वो ट्वेंटी रुपीज़, थर्टी या फोर्टी की रेंज में मिल जाता है। पर मैं जो है इनकी पौध लगाती हूँ, सितंबर से इनकी पौध मिलना शुरू हो जाती है। तो सितंबर एंड में मैंने इनकी पौध लगाई थी और ये नवंबर एंड आ गया। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फ्लावरिंग हुई है। तो आप पौध से भी इसको grow कर सकते हैं और या थोड़ा मैच्योर प्लांट लाकर भी आप grow कर सकते हैं। पॉट साइज़ की बात करें तो आप छोटे पॉट में भी इसको लगा सकते हैं, जैसे पाँच या छः इंच का पॉट अगर आप ले लें तो उसमें आप इसको लगा सकते हैं। बड़े पॉट में भी लगा सकते हैं। बड़े पॉट में आप इसके जो है दो तीन प्लांट्स लगा सकते हैं एक साथ। अगर आप इनके छोटे बेबी इसकी पौध लेके आए हो तो दो तीन पौध एक साथ आप इसमें लगा सकते हैं। इससे क्या होता है कि प्लांट आपका काफ़ी बुशी हो जाता है। और अगर आपको एक प्लांट लगाना है तो आप जैसे थोड़ा सा प्लांट बड़ा हो जाता है तो उसकी आप एक बार इसकी पिंचिंग कर दीजिए। पिंचिंग करने से क्या होता है, इसकी बहुत सारी स्टेम्स निकल के आती हैं। पिंचिंग आपने फ्लावरिंग आने से पहले करनी होती है, तो एक बार इसकी पिंचिंग कर दीजिए। उससे क्या होता है कि इसके काफ़ी बुशी ये बन जाता है। और जैसे आपका प्लांट आपका थोड़ा ड्राई होने लग जाता है तो आपको इसकी कटिंग कर दीजिए। जैसे जैसे जो भी आपका फ्लावर ड्राई होने लग जाता है, आप साथ के साथ उसको काटते रहिए। उससे क्या होता है कि फ्लावर जो है अपनी एनर्जी नए आने वाले प्लांट्स नए आने वाले फ्लावर्स में लगाता है। इनके ऊपर अपनी एनर्जी वेस्ट करने की बजाय अपने जो नए फ्लावर्स आने होते हैं उनके ऊपर अपनी एनर्जी लगाता है। इसलिए आप साथ के साथ ड्राई फ्लावर्स की कटिंग करते रहिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। होप है आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। Thank you.